चलिए इस वीडियो में हम बात कर लेते हैं एफसी गोवा के बारे में। एफसी गोवा का फुल टीम प्रीव्यू होने वाला है। यहाँ पर मैं आपको इनका लास्ट परफॉर्मेंस के बारे में बताने वाला हूँ, क्या इनका ट्रांसफर मार्केट में काम रहा है वो भी मैं कवर करूँगा। इसके साथ साथ total squad, playing 11, weakness, strength, key players, what to expect from this team this season, ये सब कुछ मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो आपको अगर एफसी गोवा के बारे में ये सभी जानना है तो इस वीडियो का अंत तक जरूर देखते रहना। तो जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि एफसी गोवा एक बहुत ही बड़ा टीम है ISL में और हर सीजन में, लगभग हर सीजन में ही इन्होंने टॉप फोर में एंट्री मारा है। 2016 को छोड़कर 2016 में टॉप फोर में एंट्री नहीं हुआ था इनका, प्लेऑफ में ये पहुंचा नहीं था, लेकिन 2014 से लेकर आज तक सभी प्लेऑफ में इन्होंने क्वालिफाई किया है। और लास्ट सीजन एक बहुत ही बड़ा ट्रांजिशन फेज था इस टीम का, क्योंकि सर्जियो लोबेरा बाहर चला गया था, नया कोच आया था, नया खिलाड़ी आया था, लेकिन भाई जो एक्सपेक्टेशन इसके ऊपर रहता है उस पर वो खरा उतरा और टॉप फोर में एंट्री मार लिया था। तो बहुत ही अच्छा लगा था लास्ट सीजन इनके परफॉर्मेंस देखने के बाद, क्योंकि बहुत ही अच्छा स्टेबल टीम है और ये अपना प्लानिंग बहुत ही अच्छी तरीके से करता है हर सीजन में। लास्ट सीजन उतना सब कुछ होने के बाद भी भाई उन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस करके दिखाया था। तो ये भाई पूरा चीज़ जाता है मैनेजमेंट के ऊपर, मैनेजमेंट ही सब कुछ भाई वहाँ पर किया था, किस तरीके से हेड कोच लाना है, किस तरीके से खिलाड़ी को आ, हम लोग सिलेक्ट करेंगे, वो सब कुछ भाई किया था उन्होंने और उनका रिजल्ट भी बहुत ही अच्छा रहा है। और इसके बाद अगर इस सीज़न की मैं प्री सीज़न की बात करूँ तो प्री सीज़न बहुत ही अच्छा गया इनका। सबसे पहले इन्होंने ड्रॉन कप खेला भाई, जहाँ पर उनको ट्रॉफी भी मिल चुका है। मोहम्मदन एससी के साथ फाइनल में खेला था मैच और मोहम्मदन एससी को हरा कर ट्रॉफी अपना नाम किया। प्रेस्टिजियस जो ड्रॉन कप होता है वो ट्रॉफी अब एफसी गोवा के क्लब में आ चुका है। लास्ट सीजन आपको पता है कि पॉइंट टेबल के चौथे पोजीशन पर लीग फेज को ख़त्म किया था और सेमीफाइनल में भाई पेनल्टी शूट आउट में हारा था मुंबई सिटी एफसी के खिलाफ। बाकी अगर देखा जाए तो बहुत ही बराबरी का टक्कर था मुंबई सिटी और एफसी गोवा के बीच। तो एफसी गोवा भाई इस दफ़ा और भी अच्छी तरीके से तैयारी करके आया है और ख़ास करके भाई एएफसी चैंपियन लीग उन्होंने खेला है और बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस उनका रहा है। टोटल छः मैच उन्होंने खेला है, तीन मैच ड्रॉ किया है, तीन मैच हारा है। आल रायन के खिलाफ, आल वदा के खिलाफ इन्होंने ड्रॉ किया था और परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा रहा और स्कोर भी इन्होंने किया था। धीराज सिंह का परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा रहा है एएफसी चैंपियन लीग में। तो टीम एकदम पूरी तरीके से तैयार है इस दफ़ा ट्रॉफी हासिल करने के लिए। एक बार तो भाई इन्होंने ISL शील्ड को हासिल किया था, जब भाई पहला दफ़ा ISL शील्ड दिया जा रहा था उस सीज़न में ही उन्होंने ISL शील्ड को हासिल किया था और इस दफ़ा और एक कदम आगे जाना चाहेगा और टीम जिस तरीके से सेटल है भाई लग रहा है कि आगे वो जा सकता है। तो एफसी गोवा इस दफ़ा भी अपना पिछले हेड कोच के साथ कंटिन्यू करा है वान फर्नांडो, और उनके अंडर एक बहुत ही तगड़ा टीम इन्होंने बनाया है। प्री सीजन तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि बहुत ही अच्छा गया है, कुछ फ्रेंडली मैच भी उन्होंने खेला है, वहाँ पर एक अच्छा रिजल्ट भी उनको मिला है, जिसके चलते वो अपना बेस्ट Playing XI सिलेक्ट कर सकता है हर मैच के लिए। तो बहुत कुछ चीज़ प्री सीजन से भी इनको मिल चुका है। और जुआन फर्नांडो के अंडर भाई बहुत ही तगड़ा परफॉर्मेंस किया है लास्ट सीजन से ही एफसी गोवा, और उसको ही देखते हुए यहाँ पर उनको फिर से रिटर्न कर लिया गया है। इस दफ़ा वही भाई मैनेज करने वाला है। और इसके बाद अगर हम ट्रांसफ़र अपडेट की बात करें, ट्रांसफ़र में क्या क्या हुआ है, ट्रांसफ़र विंडो में क्या क्या है, तो बहुत सारे चेंजेस हमें देखने को मिला है। अगर इनकी बात किया जाए तो कुछ नया विदेशी खिलाड़ी भाई एंट्री लिया है एफसी गोवा के टीम में। आपको पता होगा कि इगोर अंगुलो अपना टीम शिफ्ट कर लिया है, दूसरी टीम में शिफ्ट हो चुका है, मुंबई सिटी एफसी में जा चुका है। तो उनके जगह एक सेंटर फॉरवर्ड, एक स्ट्राइकर को साइन करना था एफसी गोवा का, और उनके जगह भाई आयरम कबरेरा को साइन किया है। इसके अलावा भाई बैक लाइन पर एक नया खिलाड़ी आया है, क्योंकि भाई डोनाची लोन आउट होकर आया था, वो अपने पुराने क्लब में लौट चुका है। और उनके जगह एक और ऑस्ट्रेलियन सेंटर बैक को इन्होंने साइन किया है, जो कि भाई डायलन फॉक्स लास्ट सीजन और नॉर्थ यूनाइटेड एफसी के साथ जुड़ा हुआ था। इसके अलावा अगर मैं इंडियन खिलाड़ी की बात करूँ तो अनवर अली को इन्होंने साइन किया है, जो कि जनवरी में टीम में एंट्री लेगा। अभी भाई ट्रांसफ़र विंडो ओपन नहीं है, तो जब जनवरी ट्रांसफ़र विंडो ओपन होगा तब अनवर अली सिलेक्ट हो जाएगा मेन स्क्वाड में। इसके अलावा मोहम्मद नेमिल भी भाई शामिल हुआ है इनके टीम में, जो कि रिलायंस फाउंडेशन का एक यूथ प्रोडक्ट है। और भी कुछ नए नए खिलाड़ी यहाँ पर शामिल किया गया है, आपको शायद पता होगा, मैंने कवर करके बता दिया था। और उसके बाद अगर आउट्स की मैं बात करूँ तो भाई इगोर अंगुलो बाहर जा चुका है, डोनाची अपने पुराने क्लब में जा चुका है, इससे पहले भी मैंने आपको बताया। उसके बाद ईशान पंडिता भी छोड़ चुका है इस क्लब को, जमशेदपुर एफसी में शिफ्ट हो चुका है। और इसके अलावा भी इन्होंने दो खिलाड़ी को लोन आउट किया है, एसी ईस्ट बंगाल में गया है अमरजीत सिंह कैम और मोहम्मदन एससी में गया है भाई फ्रैंकी बूम। ये दोनों खिलाड़ी को लोन आउट कर दिया गया है इस सीजन के लिए दूसरे टीम में। अब चलिए हम पूरा स्क्वाड इनका देख लेते हैं कि कौन कौन सिलेक्ट हुआ है मेन स्क्वाड में ISL Season 8 खेलने के लिए। तो सबसे पहले अगर गोलकीपर को देखा जाए तो यहाँ पर शामिल हुआ है धीरज सिंह, नवीन कुमार, ऋतिक तिवारी। डिफेंडर में शामिल हुआ है Sanson Pereira, Linda D Cunha, Dylan Fox, Seton Fernandes, Xavier Gama, Evan Gonzalez, Ivan Dhongling, Mohammad Ali Sanga और मनुसन फर्नांडेज। इसके बाद नेक्स्ट अगर मिडफील्डर को देखा जाए तो यहाँ पर शामिल हुआ है Alberto Noguera, Brandon Fernandes, Preston Rebelo, Alexander Jesuraj, Romario, Naudemba Naorem, Dastan Fernandes, Makhan Chhote, Redeem Lang, Edu Garcia, Glenn Martins, Flan Gomes, उसके बाद मोहम्मद नेमिल और क्रिस्टी दवीज। और इसके बाद अगर फॉरवर्ड में देखा जाए तो यहाँ पर तीन खिलाड़ी मौजूद थे, आयरम कबरेरा, उसके बाद जॉर्ज ओर्टिज और देवेंद्र मुनगांवकर। तो ये हो गए एफसी गोवा का full player list ISL season 8 खेलने के लिए। इसके बाद चलिए हम बात कर लेते हैं एफसी गोवा का क्या बेस्ट Playing XI हो सकता है इस सीजन में उसके बारे में। तो इनका फॉर्मेशन भाई रहेगा फोर टू थ्री वन, यही फॉर्मेशन के साथ वन फर्नांडो काम करता है, आपको भी पता होगा। गोलकीपिंग में पहला चॉइस धीराज सिंह, उसके बाद राइट बैक पर मैं रखना चाहूँगा सेटन फर्नांडिस, सेंटर बैक पर रहेगा आइवन होंगलिंग और इवन गोंजालेज, और लेफ्ट बैक पर रहेगा भाई सेवियर गामा। उसके बाद अगर मिडफील्ड की बात किया जाए, सेंटर डिफेंसिव मिडफील्ड पे भाई ग्लेन मार्टिन्स और एडो गार्सिया रहेगा। बहुत ही तगड़ा कॉम्बिनेशन रहेगा डिफेंसिव लाइन पर, वो अटैक को प्रोवाइड करेगा, साथ साथ डिफेंसिव लाइन को भी कवर करके रखने का हिम्मत रखता है। इसके अलावा अगर मैं विंग की बात करूँ तो राइट विंग पर रहेगा भाई देवेंद्र मुनगांवकर और और दूसरी तरफ लेफ्ट विंग पर मैं यहाँ पर दो चॉइस रखना चाहूँगा, एक है भाई ब्रैंडन फर्नांडेज और दूसरा है यहाँ पर भाई रिडीम लैंग। ये दोनों में से कोई एक खेल सकता है। अल्बर्टो नोगुरा का भी भाई ऑप्शन बनता है, तो मैं मेनली लेफ्ट विंग पर ब्रैंडन फर्नांडेज को रखना चाहूँगा। उसके बाद अटैकिंग मिडफील्ड पोजीशन पर यहाँ पर मैं चूज करूँगा अल्बर्टो नोगुरा को, और फिनिश करने के लिए एज स्ट्राइकर रहेगा भाई आयरम कबरेरा। इसके अलावा मुनगांवकर भाई एज स्ट्राइकर खेल सकता है, ये भी एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है एफसी गोवा के पास। तो ये हो गया भाई एफसी गोवा का बेस्ट Playing XI इस सीजन के लिए। मेरे हिसाब से तो भाई यही खिलाड़ी के इर्द गिर्द इनका Playing XI हर मैच पे सेट होगा और एक कॉम्बिनेशन भाई बहुत ही उम्दा साबित होगा इस सीजन में एफसी गोवा के लिए। आप लोग भी क्या राय रखते हो Playing XI के बारे में, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए। और इसके बाद अगर एफसी गोवा के स्ट्रेंथ के ऊपर चर्चा किया जाए तो एफसी गोवा का मेन स्ट्रेंथ है मेरे हिसाब से इनके टीम में डेप्थ। इनके टीम में डेप्थ बहुत ही ज़्यादा नज़र आ रहा है। हर पोजीशन के लिए दो तीन खिलाड़ी ऑलरेडी इनके पास मौजूद है। अगर कोई इंजर्ड हो जाता है तो उनके जगह एक और खिलाड़ी आकर खड़ा हो जाएगा। तो बहुत ही अच्छा डेप्थ है इस टीम के अंदर। इसके अलावा इन्होंने भाई अनवर अली को शामिल किया है अपने डिफेंसिव एरर को कंप्लीट करने के लिए। आप लोग देख सकते हो कि डोनाची बाहर जा चुका है, लेकिन उनके जगह डायलन फॉक्स को साइन किया है। साथ साथ अनवर अली अब आ चुका है, तो डिफेंसिव लाइन भी बहुत ही अच्छा है इनका। इसके अलावा अगर मैं बात करूं इनके मिडफील्ड की, तो भाई मिडफील्ड में भी आपको बहुत ही अच्छा डेप्थ नजर आ रहा है। ब्रांडन फर्नांडिस जैसा खिलाड़ी मौजूद है, ग्लेन मार्टिन्स है, उसके बाद एडू विद्या, अल्बर्टो नोगुरा, उसके बाद नेमिल जो कि भाई ड्रॉन कप में बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस किया था। अगर मैं अटैक की बात करूं तो वहां पर आपको नजर आ जाएगा एक यंग खिलाड़ी, एक तगड़ा खिलाड़ी देवेंद्र मुनगांवकर, जिन्होंने भाई ड्रॉन कप में अच्छा खेला है और इन्हीं सभी यंगस्टर के चलते ये टीम बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग दिखाई दे रहा है। एक एक्सपीरियंस सेंटर फॉरवर्ड भी इनके पास आ चुका है आयरम कबरेरा। तो ये एक बहुत ही बड़ा चीज़ है एफसी गोवा के लिए और एफसी गोवा का टीम बहुत स्ट्रांग है। इनका जो डेप्थ है भाई वो इस टीम को और भी ज़्यादा स्ट्रांग कर देता है। तो कुछ इस तरीके का ही इनका स्ट्रेंथ है इस बार और टॉप फोर में जाने की क्षमता रखता है।
इसके बाद अगर मैं Weaknesses की बात करूं तो भाई वीकनेस तो नज़र नहीं आ रहा है। एक वीकनेस मैं आपको बता सकता हूं, इनका जो नया सेंटर फॉरवर्ड आया है वो अपने आप को कितना यहाँ पर ढाल पाएगा इंडियन कंडीशन में, वो एक देखने लायक बात होगा, जहां पर थोड़ा क्वेश्चन मार्क है कि क्या आयरम कबरेरा अच्छा कर पाएगा एफसी गोवा में। जितना भी अभी तक स्ट्राइकर इनकी टीम में आया है अच्छा क्या है, लेकिन लास्ट दो सीजन जो गया है आयरम कबरेरा का वो उतना खास नहीं था। तो क्या वो कोरो जैसा बन पाएगा या अल्बर्टो नोगोरा जैसा बन पाएगा, वो एक देखने वाला बात होगा। इसके अलावा बाकी अगर देखा जाए तो बहुत ही अच्छा टीम है इनका, ज़्यादा वीकनेस नज़र नहीं आ रहा है। और इसके बाद अगर कुछ की खिलाड़ी के बारे में बात किया जाए, प्लेयर टू वॉच आउट, तो भाई मेरे हिसाब से तो बहुत सारा खिलाड़ी यहाँ पर मौजूद है, जैसे कि धीराज सिंह, ब्रेंडन फर्नांडिस, एटन फर्नांडिस, ग्लेन मार्टिन्स, एदु बेदिया, जॉर्ज ओटिज, ये सभी खिलाड़ी तो भाई अच्छा करेगा। लेकिन इसके अलावा जो नया एडिशन आया है उनमें से भाई अनवर अली एक बहुत ही बड़ा फैक्टर होने जा रहा है। अनवर अली बहुत ही संघर्ष किया है भाई इस लेवल में आने के लिए फिर से, क्योंकि उनका हार्ट प्रॉब्लम था, जो हेल्थ कंडीशन था भाई अच्छा नहीं था, जिसके चलते उनको फुटबॉल से बाहर रख दिया था। एआईएफएफ ने उनको परमिशन नहीं दिया था, लेकिन उन्होंने अपने आप को प्रूव किया। दिल्ली एफसी के साथ खेलकर बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस दिया है, जिसके चलते वहां से अब वो शिफ्ट हो चुका है एफसी गोवा में। तो यहाँ पर अनवर अली बहुत ही बड़ा एक रोल निभाने वाला है जनवरी से इस टीम में। उसके बाद एक और नया एडिशन हम लोग कहेंगे मोहम्मद नेमिल, जिन्होंने भाई ड्यूरंड कप में बहुत ही उम्दा परफॉर्मेंस करके दिखाया है। एक भाई रिलायंस फाउंडेशन का यूथ प्रोडक्ट है और इन्होंने ड्यूरंड कप में चार गोल लगाया है पांच मैच खेलकर, नहीं छः मैच खेलकर, और इनका बहुत ही एक बड़ा योगदान था इस ड्यूरंड कप में। और एक खिलाड़ी भाई बहुत ही बड़ा चैंपियन साबित होने जा रहा है एफसी गोवा के लिए। और इसके बाद थर्ड और मेरे हिसाब से जो यंग खिलाड़ी है देवेंद्र मुनगांवकर, ये भी एक बहुत ही बड़ा की खिलाड़ी साबित होगा, क्योंकि इन सभी के पास भाई इस दफ़ा मौका है, अपॉर्चुनिटी है, और अपॉर्चुनिटी को वो भाई भुना अगर पाता है तो उनके लिए अच्छा होगा। तो देवेंद्र मुनगांवकर भी भाई एक बहुत ही बड़ा स्ट्रेंथ होने जा रहा है, एक बहुत ही बड़ा वाइटल खिलाड़ी होने जा रहा है एफसी गोवा के लिए। इन्होंने भी भाई ड्यूरंड कप में बहुत ही उम्दा परफॉर्मेंस करके दिखाया है। आ, शायद इन्होंने छः गोल नहीं पाँच गोल लगाया था छः अपीयरेंस पे, तो इनका भी परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा रहा है। अभी फ़िलहाल इस सीज़न में, इस साल में, लास्ट सीज़न में भी इन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस करके दिखाया था। और देवेंद्र मुनगांवकर के ऊपर भी हमारा नज़र रहेगा, जो कि भाई प्लेयर टू वॉच आउट होने वाला है एफसी गोवा के तरफ से। और इसके बाद चलिए हम डिस्कशन कर लेते हैं कि क्या एक्सपेक्ट किया जा सकता है एफसी गोवा से इस सीज़न। तो हम लोग एक्सपेक्टेशन कुछ हाई रखेंगे, क्योंकि टीम कुछ उस तरीके का ही लग रहा है, उस तरीके का ही भाई परफॉर्मेंस दिया है अभी तक। तो सेकंड पोजीशन में प्रिडिक्ट कर रहा हूँ कि इस दफ़ा शायद इस सेकंड पोजीशन को हासिल कर सकता है एफसी गोवा, अगर अपने स्ट्रेंथ के अनुसार वो खेलता है तो।
आप लोग भी अपना प्रिडिक्शन बता सकते हो कि एफसी गोवा कहाँ तक पहुँच सकता है। टॉप फोर में एंट्री तो भाई पक्का नज़र आ रहा है, यहाँ पर कोई संदेह नहीं है। टीम को देखने के बाद, इनके परफॉर्मेंस देखने के बाद, डुरान कप और प्री सीजन में खास करके एएफसी चैंपियन लीग में भी खेला है। तो आप लोग भी क्या सोच रखते हो एफसी गोवा के बारे में, कहाँ तक पहुँच सकता है, वो चीज़ जरूर शेयर करना हमारे कमेंट बॉक्स में। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। आपका बहुत बहुत शुक्रिया टाइम निकाल के इस वीडियो को देखने के लिए। अगर आपको वीडियो अच्छे लगे तो लाइक जरूर कर दीजिए, अपने दोस्तों से इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि उनको भी इस तरह की इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में पता चले। और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए ताकि आपको फटाफट नोटिफिकेशन मिल जाए जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ।